यूट्यूब चैनल और आज का मौसम बहुत ही ठंडा है। कल रात से बारिश हो रही है। देख सकते हो अभी नौ बजे है और नौ बजे इस टाइप का मौसम है।
तो अभी मैं आंवला का चटनी बना, बनाऊँगी। तो ये कुछ 200 ग्राम अप्रॉक्स आंवला था। तो इसको अभी मैं एक डिफरेंट स्टाइल में बनाऊँगी। मैंने देखा था पहले। तो इसको पहले चॉप कर लेना अच्छे से छोटा छोटा स्लाइसेस में। और ये इसका बीज साइड कर लेना उसमें से, क्योंकि बीज तो आप उसको ब्लेंड नहीं कर सकते ना इसके लिए। और कुछ बेसिक छौंक के टाइम में डालना है तो कुछ राई, उड़द दाल, चना दाल और हरी मिर्च जितना आपको क्वांटिटी चाहिए और लाल मिर्च। आपको अपने तीखा जितना आपको चाहिए उसके अकॉर्डिंग। ये कुछ करी पत्ता है, फ्रिज में रखा रखा थोड़ा सा वो ड्राई हो गया था इसलिए मैंने पानी में डाल दिया था। और ये कुछ बेसिक मसाला, जीरा, हींग, काला नमक और वाइट नमक है। बस उसके बाद पैन गरम करना है और थोड़ा सा जब गर्म हो जाए उसमें आपको मस्टर्ड ऑयल डालना है, वो भी थोड़ा सा, मतलब ज़्यादा नहीं, थोड़ा ही डालना है। और उसमें जितना भी छौंक वाला सामान था इसको पहले डाल देना अच्छे से और अच्छे से थोड़ी देर इसका तड़का आने के लिए वेट कीजिए। जब ये अच्छे से तड़का कलर इसका चेंज हो जाए, लहसुन हल्का सा पक जाए, मिर्ची विर्ची, उसके बाद आपको इसमें जो भी आंवला इसका जो हम लोग चॉप किए थे उसको इसमें डाल देना है। और डाल के लो हीट पे, ज़्यादा हीट नहीं, लो हीट पे उसको अच्छे से उसको फ्राई करना है। जो उसका कच्चापन है उसमें से वो चला जाए तब तक इसको आपको फ्राई करना है। और उसको फ्राई करने के बाद आपको फ्राई जब ये हल्का हो जाएगा पाँच मिनट तो उसके बाद आपको इसमें तो इसमें जो हम लोग साइड में मसाला रखे थे बेसिक, उसको आपको ऐड कर देना है। और ज़्यादा इसमें कुछ भी नहीं करना होता है, मतलब एक चटनी के लिए हल्का सा स्पाइस जो डालना है बस इतना काफ़ी है इसके लिए। आप चाहो तो इस स्टेज पे आप इसमें लाल मिर्ची डाल सकते हो, लाल मिर्ची जो पाउडर होता है कलर के लिए, पर मैं वो नहीं डाली हूँ क्योंकि ये इतना ही काफ़ी था मेरे लिए, तो मैं वो नहीं डाल रही हूँ, बट आप डाल सकते हो। उसके बाद जो करी पत्ता मैंने डाला था पानी में सो करके वो डाली हूँ। उसके बाद आप अच्छे से क्वांटिटी में धनिया डाल सकते हो जितना आप डालना चाहो, क्योंकि आफ्टर ऑल चटनी बन रहा है, चटनी में तो सब कुछ ही हेल्दी होता है। तो ये मैं, मेरे पास जितना धनिया था उसके अकॉर्डिंग उतना मैंने चॉप करके इसमें मिक्स कर कर दी हूँ और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। और अब इसमें कुछ भी ऐड नहीं करना, ये हो गया है ऑलमोस्ट। और धनिया हल्का सा बस पक जाए उसके बाद इसको छोड़ देना, रख देना ठंडे होने के लिए। जब ये हल्का ठंडा हो जाए उसके बाद इसको आपको जार में शिफ्ट करके इसको आपको ब्लेंड करना है एक स्मूथ पेस्ट। और जब इसको आप पेस्ट बना रहे हो तो उसमें आपको वाटर का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करना है। और ये एकदम पेस्ट एकदम टाइप का नहीं बनेगा, जैसे लाइक हम लोग का प्योरी होता है उस टाइप का नहीं बनेगा, थोड़ा सा ये सेमी क्रश होता है। तो बस ये मेरा चटनी बनकर तैयार हो गया है। आप लोग ज़रूर ट्राई करना and thank you for watching. मिलते हैं बाय बाय नेक्स्ट वीडियो में।